हो कहाँ कौन जात पात पूछे जियरा, सनहिया सिंगार हो सबरिए से होला, ना कौनो हाट ना बजरिया से होला, उमरिया के रोग हो नजरिए से होला, उमरिया के रोग हो नजरिए से होला। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel math masti पर। दोस्तों मैं हूं विपिन यादव और चलिए आज शुरू करते हैं railway group d में आने वाले संभावित प्रश्न को हम करवा रहे हैं और मिक्स क्वेश्चन होगा, यानी अलग अलग चैप्टर से क्वेश्चन हम आपके सामने लेकर आए हैं। तो बने रहिएगा, मज़ा आएगा, क्योंकि गणित भाई हम एकदम आसान तरीके से सिखाते हैं और सिखा देंगे, आप निश्चिंत रहेंगे। सवाल है हमारे सामने, इसमें कहा गया है कि देखिए एक निर्देश है, परीक्षा के लिए प्राप्त कुल अंक 810 है। एक परीक्षा में जो क्वेश्चन पूछे गए थे अंक उसके दिए हुए हैं कि गणित में 90 डिग्री, एसएसटी 55 डिग्री, रसायन 70 डिग्री, भौतिकी 85 डिग्री, अंग्रेजी 60 डिग्री। दोस्तों ये वृत्त के अंदर, ये पाई चार्ट चैप्टर है, तो ये वृत्त के अंदर जो होता है ना, ये पूरा 360 डिग्री होता है। केंद्र पर इसमें 360 डिग्री का कोण होता है, तो ये सारा जोड़कर होगा 360। अब 360 डिग्री को यानी टोटल अंक को डिग्री में बांट दिया है कि एसएसटी में अगर 55 डिग्री आया है तो गणित में 90 डिग्री, माने एसएसटी से ज्यादा आया है गणित में। अगर आपसे पूरे सीधे देख के पूछ देता कि सबसे ज्यादा अंक किसका है तो आप कह सकते थे कि गणित का। अगर कह देता कि दूसरा सबसे ज्यादा तो भौतिकी 85 डिग्री, कहता सबसे कम अंक किसमें आया है तो एसएसटी में 55 डिग्री, ठीक है ना। तो अब समझिए सवाल में अगर मान लो कि आपको ऐसा कह देता है कि अंग्रेजी जो है गणित का कितना परसेंट है, तो ये पूर्णांक निकालने की जरूरत नहीं है, सीधे अंग्रेजी 60 गणित का का है तो गणित को बट्टा में लिखना है तो 60 बट्टा नब्बे गुना सौ ऐसे करके भी निकाल सकते हैं। दूसरा चीज आप समझ लीजिए कि ये पूरा 360 डिग्री टोटल अंक जो दिया है आपको 810, तो वो 360 डिग्री के बराबर 810 है, तो 360 डिग्री बराबर हो गया 810। तो आप एक डिग्री का भी मान निकाल लो, वो कैसे, तो 810 बट्टा 360 करके, अब लीजिए जीरो से जीरो कट जाता है, नौ से कट जाएगा चार बार में, नौ से कट जाएगा नौ बार में, यानी नौ बट्टा चार हो जाएगा। ये कितना का मान जानते हैं, एक डिग्री का मान नौ बट्टा चार अंक, ये हमें जरूरी पड़ेगा, तो एक डिग्री का मान हमने निकाल लिया। देखिए सवाल है, ये दो सवाल इसी पर है, छात्र ने किस विषय में 135 अंक प्राप्त किए हैं। अब बताइए एक डिग्री का मान नौ बटा चार अंक है, नौ बटा चार अंक है। आपको 135 अंक प्राप्त करना है तो कैसे प्राप्त करिएगा? अच्छा सोचिए तो नौ से कितना में गुना करें कि 135 हो जाए, तो पंद्रह नामा पैंतीस से पंद्रह, पंद्रह तब होगा जब यहाँ साठ रखिएगा, साठ रखिएगा तो हो जाएगा 135। देखिए चार से साठ को काटिएगा पंद्रह बार में, पंद्रह नमा पैंतीस से 135 नंबर आ जाता है यहाँ साठ रखने से, यानी साठ डिग्री किसमें है? अंग्रेजी में। हमारा आंसर हो गया ये वाला, अंग्रेजी वाला। क्लियर? आइए जरा समझते हैं अगला सवाल को। आपको एक डिग्री का मान पता है, आप कितना हो डिग्री का मान निकाल सकते हैं। सवाल है, अंग्रेजी, भौतिकी और एसएसटी में प्राप्त अंक गणित तथा रसायन में प्राप्त अंक से कितना प्रतिशत अधिक है? बहुत अच्छा प्रश्न है आपके सामने। अंग्रेजी, भौतिकी और एसएसटी तीन विषय। अंग्रेजी तो भाई साठ डिग्री आया है, अंग्रेजी साठ डिग्री प्लस भौतिकी कितना? भौतिकी है पचासी डिग्री, भौतिकी है पचासी डिग्री प्लस देखिए आपको कहता है एसएसटी, एसएसटी में है पचपन डिग्री। इन सबको अगर जोड़ते हैं पाँच पाँच दस जीरो तो जीरो हुआ, पाँच आठ तेरह छः उन्नीस एक बीस, दो सौ, यानी दो सौ डिग्री हो जा रहा है आपको किसमें जानते हैं? ये तीन विषय अंग्रेजी, भौतिकी और एसएसटी में प्राप्त अंक गणित तथा रसायन में प्राप्त अंक से, गणित में कितना भैया? गणित में नब्बे डिग्री है, गणित तथा रसायन, रसायन में कितना? सत्तर डिग्री, नौ सात सोलह, एक सौ साठ अंक, एक सौ साठ अंक। तो कहता है कि गणित तथा रसायन में प्राप्त अंक से कितना प्रतिशत अधिक है, ये वाला जो है इससे कितना प्रतिशत अधिक है। या तो आप एक डिग्री का मान पता है, आप सबका अंक निकालिएगा तो भी वही बात है, नहीं तो डिग्री से भी काम चल जाएगा कि इन तीनों विषय का कुल अंक और इन तीनों विषय का कुल अंक, ठीक है ना, जितना है, ये पहले वाला इससे कितना प्रतिशत अधिक है। तो पहले आप ये पता करिए कि सच में अधिक कितना है, तो 160 से 200 कितना ज्यादा होता है, तो सिर्फ 40 ज्यादा होता है, नहीं 40 ज्यादा, तो 40 अधिक है किससे? 160 से। प्रतिशत के लिए हमको 100 प्रतिशत से गुना करना होगा। चलिए जीरो से जीरो, चार चौका सोलह, चार से काटा पच्चीस बार में, मतलब कि पच्चीस परसेंट अधिक है, पच्चीस परसेंट ऑप्शन डी में है। बहुत अच्छा, कोई दिक्कत नहीं। आइए जरा अगला क्वेश्चन।
देखिए प्रश्न क्या कहता है, प्रश्न का कहना है, देखिए क्वेश्चन, दो संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक 4800 और महत्तम समापवर्तक 160, यदि इसमें से एक संख्या 960 है तो दूसरी संख्या क्या होगी। ये सवाल तो कोई भी बना सकता है, जो बच्चा एलसीएम से पढ़ा है उस सब बच्चा को पता होता है कि एलसीएम गुना एचसीएफ अब बराबर पहली संख्या गुना दूसरी संख्या होता है। एक फॉर्मूला है, एलसीएम गुना एचसीएफ बराबर पहली संख्या गुना दूसरी संख्या। दो संख्या का एलसीएम 4800 है, एचसीएफ कितना 160, एक संख्या 960, दूसरी संख्या पूछा है। अब आ जाइए, आप काट सकते हैं, ये जीरो से जीरो, सोलह छके छियानवे, छह से काट सकते हैं, छह अठे अड़तालीस, आठ सौ बार में आठ सौ आ जाएगा, ये हो जाएगा आपको दूसरी संख्या। आइए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आपको बहुत ज्यादा हाई लेवल क्वेश्चन पढ़ के जाने की जरूरत नहीं है, जो आता है जिस लेवल का क्वेश्चन आता है उसी लेवल का पढ़ के जाइए, काम हो जाएगा। सवाल देखिए, दो बट्टा तीन माइनस तीन बट्टा पांच का, का है माने ऑफ पांच पूर्णांक एक बट्टा दो प्लस एक बट्टा दो, और यह भाग है पांच बट्टा ग्यारह को सरल करें। दोस्तों आपको बोडमास का नियम पता होना चाहिए। बोडमास का स्पेलिंग ही होता है B O D M A S, B O D M A S. B मतलब ब्रैकेट, ओ मतलब ऑफ, ऑफ मतलब का, डी मतलब डिवाइड, डिवाइड मतलब भाग, मल्टीप्लाई मतलब गुना, ऐड मतलब जोड़, सब्ट्रैक्ट मतलब क्या घटाओ। जैसे लिखा हुआ है ऊपर से नीचे के तरफ उसी तरह काम भी होता है, जो साइन ऊपर में है उसका काम पहले होता है। अब देखिए का है, अब कभी-कभी बच्चे क्या गलती करेंगे, इसको इसको जोड़ेंगे, लेकिन का देखिए का सबसे ऊपर है, यानी इतना और इतना का काम। दूसरा बात, बी मतलब ब्रैकेट होता है, बी मतलब क्या, ब्रैकेट, सुनिए ब्रैकेट, तो ब्रैकेट के अंदर का काम होगा, उसके बाद का का काम, यानी इनसे जो निकलेगा उसके साथ इसका काम। अब ये प्लस है, प्लस और भाग में पहले भाग का काम, प्लस नीचे है भाग ऊपर है, भाग का काम। आप ऐसे भी समझ सकते हो, प्लस माइनस को बाउंड्री कहा जाता है, तो प्लस माइनस बाउंड्री, बाउंड्री से इधर काम होगा, बाउंड्री के उधर काम होगा, स्पष्ट हो गया। दूसरा चीज यहां है तो ये ब्रैकेट के अंदर है तो ये काम होगा, ब्रैकेट के अंदर है, देखो ब्रैकेट सबसे ऊपर है, ब्रैकेट के अंदर का काम होगा। तीन पांच का एलसीएम ले लिया, तीन पचे पंद्रह हुआ, ऊपर में देखो तीन नीचे अगर भाग दोगे तीन पचे पंद्रह तो पांच दूना दस माइनस पांच तिहाई पंद्रह तो तीन तिहाई नौ, ये ब्रैकेट के अंदर। ऑफ मतलब होता है का, का का मतलब गुना। अब ये दो पचे दस है एक ग्यारह, एक ग्यारह बट्टा हो जाएगा दो, प्लस का चिन्ह है, प्लस हमारा बाउंड्री होता है, एक बट्टा दो। दोस्तों जैसे ही भाग का चिन्ह हो गुना का चिन्ह ले आइए और इसको उलट सकते हैं, ग्यारह बट्टा पांच, मतलब भाग के बदले गुना का चिन्ह लिख देने से संख्या अगला जो है उलट जाता है, उलट गया। प्लस हमेशा बाउंड्री होगा, बाउंड्री के इधर काम होगा, दस में से नौ गया एक, एक बट्टा पंद्रह गुना ग्यारह बट्टा दो, ये प्लस बाउंड्री है। और ये देखिए ग्यारह एकम ग्यारह, नीचा दो पचे दस, दो पचे दस, ये प्लस के उधर काम हो गया। ये पंद्रह दूना तीस, अब गुना का काम पहले होगा, गुना और जोड़ में देख लो, गुना और जोड़ में गुना ऊपर है, गुना का काम पहले। ये ग्यारह और ये हो गया ग्यारह बटा दस, एलसीएम तो आएगा तीस, एलसीएम तीस तो ये ग्यारह ठीक है, दस तिहाई तीस, ग्यारह तिहाई तैतीस, मतलब हुआ कि ये चौवालीस बटा तीस, इसको काट सकते हो, बाईस बटा पंद्रह कर सकते हो, बाईस बटा पंद्रह नहीं है तो इसको भाग लगाइए, पंद्रह एकम पंद्रह सात बाईस, यानी एक पूर्णांक सात बटा पंद्रह आपका आंसर, एक पूर्णांक सात बटा पंद्रह आपका आंसर, यानी ऑप्शन ए। ठीक है भैया, चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगले प्रश्न को। सवाल क्या कहता है जरा गौर करिएगा। कहता है सात साल में कोई धन चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दुगना हो जाता है तो कितने बरस में सोलह गुना हो जाएगा। कहता है सात बरस में, सुनिएगा कि सात बरस में हो जाता है दुगना, कहता है कितने बरस में हो जाएगा सोलह गुना, टी टू निकालना है, कितने बरस में हो जाएगा सोलह गुना। सात बरस में दुगना हुआ है, सात बरस में दुगना हुआ है, कितना बरस में सोलह गुना हो जाएगा। ध्यान रहे सवाल को बनाने का तरीका है, इस दो का पावर कितना दे कि सोलह हो जाए, इस दो का पावर कितना दे कि सोलह हो जाए, चाहे आठ गुना कहता तो दो का पावर कितना दे कि आठ गुना हो जाए। ये दो के पावर चार रख दीजिएगा ना, ये चार रख दीजिएगा तो इसके बराबर हो जाएगा। यानी कि अगर आपको टी टू निकालना है तो पहले वाले टाइम में इसी पावर से गुना कर दीजिए, सात चौके अट्ठाईस वर्ष हो जाएगा आपका आंसर, अट्ठाईस वर्ष में हो जाएगा सोलह गुना, आंसर हो गया। चलिए बहुत अच्छा, बहुत आसान तरीके से आपको समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। प्रश्न कहता है, सुनिएगा जरा, देखिएगा जरा, कहता है कि किसी संख्या को छप्पन से भाग देने पर शेषफल सत्ताईस प्राप्त होता है, उसी संख्या को आठ से भाग दिया जाए तो शेषफल कितना प्राप्त होगा। सवाल है कि किसी संख्या को संख्या नहीं पता है, किसी संख्या को छप्पन से भाग दीजिएगा तो शेषफल कहता है कि सत्ताईस प्राप्त होता है। अब उसी संख्या को जो संख्या हमको पता ही नहीं है, कहता है उसी संख्या को आठ से भाग देंगे तो शेष क्या होगा। ऐसे सवाल को बनाने का बड़ा सिंपल तरीका है, सुनिए। किसी संख्या को छप्पन से भाग देंगे तो शेष आया सत्ताईस, शेष आया सत्ताईस। अब कहता है कि उसी संख्या को जो संख्या आपको पता नहीं उसमें आठ से भाग देने पर शेष क्या होगा। कुछ मत करिए, जो पहले वाला शेषफल है उसी को भाग दे दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो आठ तिरी हो जाता है चौबीस, शेषफल आ जाता है तीन, यानी आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी तीन। कोई दिक्कत नहीं है। या आप चाहते हैं कि वो संख्या कौन है ये पता करना, तो सिंपल है। देखो, कोई संख्या में छप्पन से भाग देने पर शेषफल सत्ताईस दिया है, मतलब वो संख्या छप्पन से सत्ताईस ज्यादा होगा, यानी x का मान जो हो जाएगा वो छप्पन प्लस सत्ताईस हो जाएगा, यही संख्या होगा। तो छह सात कितना हो जाता है, सात छह तेरह का तीन हासिल एक, दो आ पांच हो जाता है सात आ एक आठ, यानी वो संख्या तिरासी है। और दोस्तों सिर्फ तिरासी ही नहीं, और संख्या हो सकता है, छप्पन का डबल करके सत्ताईस जोड़िए वो भी संख्या, छप्पन को तीन बार गुना करके यानी छप्पन को तीन बार पढ़िए उसके बाद सत्ताईस जोड़िए वो भी संख्या, वो सारे संख्या जायज हैं। अभी तिरासी में अगर आठ से आप भाग देते, ये जो संख्या मिला यही संख्या सही है। इस तिरासी को आठ से भाग दे के देखिए, आठ दहाई अस्सी शेष तीन आ जाएगा, आपका आंसर सी हो जाएगा। ये भी तरीका है। आइए अगला सवाल पर आते हैं। प्रश्न देखिए क्या कहता है, एक छात्र को किसी परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए 40 प्रतिशत अंकों की जरूरत थी, वह 45 अंक प्राप्त करता है और 45 अंक से फेल हो जाता है। परीक्षा कुल कितने अंक के थे? एक विद्यार्थी को परीक्षा में पास होने के लिए चाहिए 40 प्रतिशत अंक, लेकिन 45 नंबर लाकर भी 45 नंबर से फेल हो जाता है। 40 प्रतिशत अंक चाहिए पास होने के लिए। अब बताइए कि कोई विद्यार्थी 45 नंबर लाया और फिर भी 45 नंबर से फेल हुआ, यानी 45 और ले आता तो पास हो जाता, 45 तो लाया ही था, वो 45 और लाता तो पास हो जाता, यानी कि पास होने के लिए चाहिए 90 नंबर, क्योंकि 45 लाया था अब 45 से फेल हुआ तो ये भी जोड़ लेते हैं तो 90 नंबर पर पास हो जाता, यानी कि पास होने के लिए चाहिए टोटल 90 नंबर और पास होने के लिए चाहिए 40 प्रतिशत नंबर। इसका मतलब हुआ कि उस एग्जाम में जितने भी अंक थे उसके 40 प्रतिशत का मान 90 है, तो 100 प्रतिशत का मान कितना, वही तो कुल पूर्णांक हो जाएगा।
नब्बे बटा चालीस गुना सौ, चलो जीरो से जीरो कटा, चार से पच्चीस बार में पच्चीस नमा दो सौ पच्चीस, पूरा गांव जानता है। ऑप्शन डी आपका आंसर हो जाएगा, कोई दिक्कत तो नहीं होगा और आपका हम समय बर्बाद नहीं कराते हैं। सुन लीजिए, अगर यही चीजें हम लाइव पढ़ाते तो आपको एक घंटा लग जाता। हम पॉइंट टू पॉइंट कहता है कि जरा बताइए तो कि निम्नलिखित में से, निम्न में से कौन सी संख्या छह से पूर्णतः विभाजित है। दोस्तों मैंने कहा था कि छह से वही संख्या कटेगी जो दो एवं तीन से कटेगी। ये हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा रहा है, हर एग्जाम में हर शिफ्ट में क्वेश्चन एगो कटने वाला, चाहे वो छह से हो या नौ से हो या तीन से हो ग्यारह से हो, कोई ना कोई एक सवाल या अस्सी से हो, सत्तर से हो, नब्बे से हो पूछता है। छह से कटने वाली कौन संख्या? तो जो संख्या दो और तीन से कटेगी, और दो से वही कटेगी जो विषम संख्या नहीं होगी, केवल सम संख्या होगी। तो दो से कटने वाला एगो केवल ये नहीं हुआ, बीस कट सकता है, बाईस कट सकता है, छब्बीस, मतलब कि लास्ट में जिसके सम डिजिट है वो दो से कट सकते हैं। अब तीन से कटने का नियम होता है कि अंकों का योग तीन का गुणज हो तो कट जाएगा। जैसे मान लो इक्कीस, तो इक्कीस क्या होता है, दो एक तीन होता है, तो यानी कट गया, दो एक तीन हुआ कट गया। मान लो तीन एक चार पाँच नौ छः पंद्रह, ये देखो तो तीन तीन कट गया, एक अपान छः कट गया, फिर छः कट गया। ये होता है अंकों का योग अगर तीन का गुणज हो रहा है तो तीन से कट रहा है। अब चेक कर लीजिए तो तीन कट गया, नौ कट गया, सात आ दो नौ कट गया, चार आ दो छह कट गया, ये तीन से कट गया, यानी ये संख्या तीन से भी कटा, दो से भी कटा, यही आपका आंसर हो गया ऑप्शन ए। आगे चेक करिएगा तो तीन से देखिए, तीन से कटा, तीन से कटा, सात दो नौ कटा, छह तो कट गया, तीन से चार नहीं कटा, आता है यह संख्या तीन से नहीं कटा। दोस्तों ध्यान देना, इसको देखो तीन तो कट गया, नौ भी कट गया, सात आ दो नौ कट गया, लेकिन चार आ जीरो चारे होता है, अंकों का योग चार हो गया, बचा जो ये नहीं कटेगा तीन से, तीन से ना ये कटा ना ये कटा, ये तो दो से भी नहीं कटा, तीन से कटेगा, ये बातें खत्म है, दोनों से कटना चाहिए था। ये दो से कटेगा क्योंकि लास्ट में सम डिजिट था, तीन से कटा क्योंकि अंकों का योग तीन का गुणज था, अतः हमारा पहला ऑप्शन सही है। भैया आते हैं अगला सवाल पर, देखिए क्या कहता है। सवाल का कहना यह है कि यदि चीनी के मूल्य में 10 प्रतिशत वृद्धि हो जाए तो किसी व्यक्ति को उसकी खपत कितने प्रतिशत कम करना होगा ताकि उसका खर्च न बढ़े। चीनी के मूल्य में 10 परसेंट की वृद्धि हो गया है, महंगाई बढ़ रहा है, महंगाई बढ़ रहा है और आप चाहते हैं कि भैया हमको जितना पहले खर्चा होता था हम उतना ही करेंगे, ज्यादा नहीं करेंगे, तो कैसे काम चलेगा? तो एक उपाय है, आप खपत कम कर लीजिए, खपत कम कर लीजिए। तो 10 प्रतिशत अगर चीनी का रेट बढ़ गया है तो खपत कितना प्रतिशत कम करना होगा? सुनिएगा, 10 परसेंट वृद्धि हुआ है, केवल आपको ध्यान देना है मूल्य के, मूल्य में ध्यान देना है कि मूल्य बढ़ा कि घटा, मूल्य बढ़ा तो 10 परसेंट बढ़ा है तो 10 लिख के सुनिएगा, चाहे वो वृद्धि हो या कमी हो ऊपर लिख दीजिए, नीचा क्या करिए 100 लिखिए, और 10 परसेंट मूल्य बढ़ा है तो नीचा बढ़ाकर लिख दीजिए 10, और अगर 10 परसेंट घटता तो नीचे घटा कर लिखते 10, और प्रतिशत के लिए 100 प्रतिशत से गुना। अब ये जो आपका आंसर आएगा ये होगा खपत में प्रतिशत कमी, खपत में प्रतिशत कमी, ऊपर हुआ 10 नीचा 110, प्रतिशत के लिए हुआ है 100 प्रतिशत से गुना, जीरो से जीरो सौ बटा ग्यारह, ग्यारह नमा निन्यानवे या एक सौ, यानी कि हो गया आपका नौ पूर्णांक एक बटा ग्यारह परसेंट, नौ पूर्णांक एक बटा ग्यारह परसेंट ये खपत में कमी करनी होगी। बात समझ रहे हैं? बहुत अच्छी बात है, आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया होगा तो आज की सेवा यहीं पर समाप्त होगी। आपको वीडियो कैसा लगा है बताइएगा जरूर कमेंट में, और बताने की क्या जरूरत है, एग्जाम में जाइएगा तो क्वेश्चन मिलबे करेगा, बना के आइएगा। चलिए, बहुत बहुत शुभकामनाएं आप सभी के लिए, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you, best of luck.